चुनाव में Bjp JDU के गठबंधन की अटकलें तेज हो गई हैं। सूत्रों का यह दावा है कि Bjp JDU के गठबंधन का स्वरूप तैयार हो रहा है। जानकारी के मुताबिक JDU ने Bihar से सटी हुई 24 सीटों पर अपने प्रभाव का दावा किया है और मिली जानकारी के अनुसार यूपी में भी गठबंधन को लेकर दोनों पार्टियों के बड़े नेताओं के बीच बातचीत का दौर जारी है। तो क्या अशोक लग रहा है, उत्तर प्रदेश में JDU कितनी मदद कर पाएगी Bjp की? JDU Bjp की कितनी मदद कर पाएगी?
देखिए, सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त जितने भी देखिए, बिल्कुल सबसे पहले तो यह समझना जरूरी होगा कि आखिरकार JDU और Bjp के गठबंधन की बातचीत अचानक से चर्चा में क्यों आ गई। आप देखिए कि तमाम सारे छोटे दल हैं जिनका उत्तर प्रदेश में गठबंधन का स्वरूप बनता हुआ नजर आ रहा है। महान दल जिसके अध्यक्ष केशव मौर्य हैं, उन्होंने समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन किया, बाकायदा जनाक्रोश यात्रा उत्तर प्रदेश में निकाली जा रही है। Bjp भी ये कोशिश कर रही है कि उनके छोटे छोटे दलों के साथ जो क्षेत्रीय छत्रप है उनके साथ गठबंधन का एक स्वरूप तैयार किया जाए। खासतौर पर जो JDU के नेता है उनकी तरफ से बीते दिनों लखनऊ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी और यह कहा गया था कि अगर Bjp के साथ गठबंधन में सम्मानजनक सीटें नहीं मिलती हैं तो 200 सीटों पर वो अपना उम्मीदवार उत्तर प्रदेश में उतारेंगे। हालांकि JDU के जो नेता है उनकी तरफ से दावा किया जा रहा है कि Bjp के नेताओं के साथ उनकी 2 राउंड बैठक हो चुकी है और Bihar से सटी हुई जो पूरी बेल्ट है उस पर उनका काफी प्रभाव भी है, जातिगत लिहाज से भी, और चूंकि JDU अपनी पार्टी का विस्तार करने की दिशा में भी लगातार प्रयास कर रहा है तो ये हो सकता है कि कुछ सीटों पर JDU और Bjp साथ मिलकर चुनाव लड़े। हालांकि एक चेतावनी के तौर पर भी JDU के नेताओं की तरफ से यह कहा गया था कि अगर सम्मानजनक सीटें नहीं मिलती हैं, गठबंधन का स्वरूप नहीं बनता है तो वो इंडिपेंडेंट चुनाव में उत्तर प्रदेश में आने वाले हैं। लेकिन यह जरूर है कि छोटे दलों को नाराज नहीं करना चाहती है Bjp. शायद यही वजह है कि भी अपना दल जिसकी अनुप्रिया पटेल को केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह दी गई, उनकी नाराजगी को दूर करने की कोशिश की गई।
बिल्कुल।
संजय निषाद, जो मैंने पहले भी कहा कि लगातार पार्टी पर दबाव बना रहे हैं कि वो उनके सहयोगी दल हैं तो उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल में ना सही कम से कम यूपी में ही समायोजित किया जाए, तो कि वो Bjp के साथ रहना चाहते हैं। ठीक इसी तरह से Bihar की सटी हुई जो पूरी बेल्ट है वहां पर JDU के कुछ सीटों पर प्रभाव माना जाता है, तो उसी आधार पर उन्होंने अपनी दावेदारी पेश की है। लेकिन अभी अंतिम मोहर JDU और Bjp के गठबंधन पर उत्तर प्रदेश में लगना बाकी है, क्योंकि JDU पूरे उत्तर प्रदेश में बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं रखती है। खासतौर पर Bihar से सटे हुए जो इलाके हैं वहां पर उनका प्रभाव माना जाता है और उसी लिहाज पर यह गठबंधन की बातचीत फिलहाल अभी चर्चा में बनी हुई है।
ओके अशोक तिवारी, शुक्रिया आपका इन खबरों पर जानकारी देने के लिए। तो छोटे छोटे दलों को भी Bjp उत्तर प्रदेश में साथ लेकर चलना चाहती है, इसीलिए JDU से भी बात चल रही है।